An electric dipole is placed at an angle of 30 degree with an electric field intensity 2 into ten की पावर 5 न्यूटन। इसी को अगर डाइन भी लिख देता, वहाँ पे डाइन लिख दिया था, तो आप थोड़ी से यूनिट कन्वर्जन पता होना चाहिए आपको। Newton per coulomb. It experiences a torque to 4 newton metre. The charge on the dipole if the dipole length is 2 centimetre each. मेरी बात नॉर्मली टॉर्क का फॉर्मूला पता होना चाहिए। टॉर्क वेक्टर फॉर्म में हमेशा मैं लिखता हूँ पी क्रॉस ई। मेरी बात समझे कि नहीं? कभी कभी ई क्रॉस पी गलती से अगर हो जाएगा तो मिस्टेक हो सकता है, इसलिए जब भी क्वेश्चन सॉल्व करें बार बार लिखते रहें, जितनी बार लिखेंगे आपको याद हो जाएगा, है ना। इसको आप मैग्नीट्यूड की बात करोगे तो ये कितना हो जाएगा जी, पी ई साइन थीटा हो जाएगा। मेरी बात से सहमत हो कि नहीं? अच्छा, जो dipole होता है कैसे होता है, ये माइनस क्यू होता है, ये प्लस क्यू होता है, इसके बीच का डिस्टेंस डी मानता हूं तो जो पी होता है वो क्यू, क्यू इंटू डी होता है। मेरी बात से सहमत हो कि नहीं जी? सिंपल सी बात। इसमें क्या क्या सब कुछ दे रखा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमको टाउ के जगह कितना हो जाएगा, टाउ इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q D E sine theta, समझे कि नहीं? सारी वैल्यू रखिए, टॉर्क की वैल्यू ऑलरेडी देखिए है फोर, तो यहाँ पर फोर रख दीजिए। क्यू की वैल्यू भी दिया है इसमें, अच्छा क्यू निकालना है तो क्यू रहने दीजिए। डी की वैल्यू कितना दिया है, टू सेंटीमीटर, यानी टू इंटू टेन की पावर माइनस टू रखना है। Electric field की वैल्यू दिया है टू इंटू टेन की पावर फाइव, उसके बाद दिया है साइन थर्टी, या साइन थर्टी मैं यहाँ रख ले रहा हूँ, साइन थर्टी, ठीक है। और साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है जी, यहाँ पे डायरेक्ट कैलकुलेट हो जाएगा, एक स्टेप बच सकता है, तो ये हो जाएगा साइन थर्टी। साइन थर्टी की वैल्यू होता है वन बाई टू। इससे फायदा क्या हुआ, इससे ये हुआ कि <clears throat> देखिए ये टू से ये टू कट गया, इस टू से कट करेंगे तो यहाँ टू आ गया सिंपली। ये हो गया two equal to Q into ten की पावर थ्री, ठीक है भैया। इसको इधर डिवाइड करेंगे तो, अ, Q equal to two divided by ten की पावर थ्री, ये हो जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। अच्छा, ये कुलोम में निकाले, हम लोग एसआई यूनिट में सारी वैल्यू पुट कर रहे हैं, तो जो आंसर आएगा वो हमारा किसमें आएगा, एसआई यूनिट में आएगा। तो इसको आंसर किसमें दिया है, मिली कुलोम में दिया है, माइक्रो कुलोम में दिया है। तो आपको पता होना चाहिए कि वन मिली कुलोम लिखा रहेगा तो टेन की पावर माइनस थ्री कुलोम लिखते हैं। अगर वन माइक्रो कुलोम लिखा रहता है तो टेन की पावर माइनस सिक्स कुलोम लिखते हैं। अपने पास कितना है जी, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री कुलोम है। अगर टेन की पावर माइनस थ्री हटा देंगे तो इसे टू मिली कुलोम लिख सकते हैं। तो क्यू का वैल्यू जो आया टू मिली कुलोम आया, यानी इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा।